काम चोर बहु कांता बहन की दो बहुएं थी बड़ी कलपना और छोटी प्रिया कलपना का जैसा नाम वैसा ही काम सारा दिन कलपनाओं में रहती ना कोई काम करती ना कोई धाम अरे कलपना बहु जरा अच्छी सी चटनी पीस दे आज कुछ मसेदार खाने का मन है पेट में जलन हो जाएगी मा जी बढ़ापे में और वैसे भी मेरा काम करने का वक्त शाम का है अब प्रिया को ही बोल दो इतना कहकर कलपना वहां से चली जाती है कांता कलपना के ऐसे रवये से काफी परिशान रहती है मैं बना देती हूं मा चटनी ऐसा बोलकर प्रिया मा को चटनी बना कर प्लेट में खाने को देती है कि तभी वहां कलपना आ जाती है अरे वा चटनी ज़रा चक कर तो देखू बड़े दिन हो गए अरे नहीं बहू तो तो रहने ही दे चटनी खाना पेट में जलन हो जाएगी इतना कहकर कांता और प्रिया दोनों हसने लगते हैं कलपना सारा दिन या तो मुबाइल में यूट्यूब देखती या फिर सोती रहती उसका कमरा भी बिखरा और गंदा रहता एक दिन कलपना का पती अशोग उससे कहता है अरे कलपना जानवर भी उस जगों को साफ कर लेता है जहां वो बैठता है तुम तो इंसान हो कैसे इतने गंदे कमरे में रह लेती हो देखो सारा सामान यहां वहां बिखरा पड़ा है ज्यादा अपनी मा का बोलना बोलो हाँ कमरा तुम्हारा भी तो है गंदा लग रहा है तु साफ कर लो पता नहीं तुम्हारे साथ मैं कैसे जिन्दगे बिताऊंगा इतना कहकर अशुक वहां से चला जाता है कलपना बस खाना खाने कमरे से बहार आती और फिर से कमरे में चली जाती इससे कांता बहन काफी परिशान रहती एक दिन प्रिया कांता से कहती है मा मैं सारा दिन काम करके ठक जाती हूँ आप कलपना दीदी से कहिए न कि सुबा और शाम का काम बाट ले मैं तो अब सिर्फ एक वक्त का ही काम करूँगी हाँ अरे तु वो भी ना करना एक बहुतो काम चुर थी कानता मन में कुछ सोचती है और कलपना के पास जाती है कलपना फोन पर मेक अप करना देख रही होती है कलपना तुम सारा दिन बस मोबाइल देखती हो घर का कोई काम भी कर लिया करो प्रिया सारा दिन काम करके ठक जाती है आज से मैंने फैसला किया है एक वक्त का काम तुम करोगी सुबह का खाना तुम बनाओगी और रात का प्रिया आप लोगोंने काम को हुवा बना रखा है अरे पता नहीं थोड़ा सा ज्यादा काम करने में आप लोग घबरा क्यों जाती है और हाँ बहुत ज्यादा प्रिया की तारिफ मत करिये मेरे सामने बड़ी बहु तो मैं ही रहूंगी मैं कुछ नहीं जानती कल सुबह मुझे वक्त से खाना चाहिए रसोई में आ जाना वन्ना कल से तुझे खाना नहीं मिलेगा अगली सुबह कलपना रसुई में नहीं आती है वो देर से सोकर उठती है और बहार आकर कहती है अरो भूख लगी है आज खाने में क्या है इतनी देर हो गई आज किसी ने मुझे उठाया भी नहीं पता नहीं कहा है सब कलपना को घर में कोई नहीं दिखता वो रसुई की तरफ जाती है जहां बड़ा सा ताला लगा होता है आरे रसुई में ताला ओ मैं तो भूली गई थी मा ने आज से सुबह का खाना मुझे बनाने को कहा था ए भगवान इतने लोगों का खाना बनाना क्या आसान है तब ही घर के सारे सदस्यर बाहर से वापस आते हैं वा मा जी मज़ा आ गया छोले भटूरे खा कर मेरे मूँ में तो अभी भी स्वाद आ रहा है अरे कलपना तेरे भरो से रहते तो हम तो बूखे ही रह जाते कलपना को बहुत गुस्सा आ जाता है अब बहुत हो गया, आज से मैं अपनी रसोई अलग कर रही हूँ, मैं अपना खाना खुद बना लिया करूंगी। कल्पना अपनी रसोई अलग कर लेती है, पर आए दिन उसका देर से उठना और काम न करनी की आदत से वो भूकी ही रह जाती थी। उसे की सामने घर के लोग अच्छे-च्छे पक्वान खाते और काम चोर कल्पना को जैसे तैसे ही खाना बना कर खाना पड़ता, पर एक दिन तो हदी हो गई। मा, दीदी आज सुबह से कमरे से बहा नहीं निकली, हमें जाकर देखना चाहिए। हम, सो रही होगी काम चोर कहीं की, पर तुम कहती हो तो चलो, देख लेते हैं उसे। कल्पना कमरे में पेट पकड़ कर बैठी होती है। ओए, मेरा दर्द, पेट दर्द के मरें मर रही हूँ मैं। अरे दीदी क्या हुआ, पेट में दर्द क्यों हो रहा है, डॉक्टर को दिखाया आपने। मा, कल्पना खड़ी होती है, और माजी के पास आती है। मुझे माफ कर दीजिए, अब से मैं सारे काम में मदद करूँगी, कभी आलस और काम चूरी नहीं करूँगी। हाँ, हाँ, वो तो ठीक है, लेकिन अचानक क्या हो गया, जो तु काम करने को तयार हो गई, काम चूर कल्पना। मा, लगातर बासी और उल्टा पुल्टा खाना खाने की कारण, मेरे पेट में इंफैक्शिन हो गया है। काम न करना पड़े, इसलिए मैं दो दिन का खाना एक दिन ही बना लेती थी। बासी और खराब खाना खाने की कारण, लेने के देने पड़ गए। आहो, पेट में दर्दो रहा है। चलो, अच्छा हुआ, देर आये, दुरस्त आये।